सुप्रभाद बच्चों, यादेना दिन के सुरुवात गायत्री मंत्र से करें आज मैं आपके लिए एक प्यारी सी कविता लेकर आए हूँ जिसका सिर्शक है राजा बेटा सुपह सवेरे जल्दी उठना उठकर जटपट मंजन करना नियम से पढ़ना नियम से लिखना खेल कूद भी समय से करना मा का कहना हर्दम सुनना मा का कहना हर्दम सुनना ऐसे राजा बेटे बनना धन्यवाद सुपह से बेरे जल्दी उठना उठकर जटपट मंजन करना नियम से पढ़ना नियम से लिखना खेल कूद भी समय से करना मा का करना हर्दम सुनना ऐसे राजा बेटे बनना सुपह से बेरे जल्दी उठना उठकर जटपट अंजन करना नियम से पढ़ना नियम से लिखना खेल कुद भी समय से करना मा का कहना हर्दम सुनना ऐसे राजा बेटे बनना कविता सुनाने जा रहे हुँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँ दूसरी कविता सुनाने वाले हूँ जिसका सेड़सक है शाम हुई चीची चीची चिडिया बोली अब मत खेलो आँख में चोली शाम हुई अब जाओ घर माको लगता होगाड़ चीची चीची चिडिया बोली अब मत खेलो आँख में चोली शाम हुई अब जाओ घर माको लगता होगाड़ चीची चीची चिडिया बोली अब मत खेलो आँख में चोली अब मत खेलो आँख में चोली साम हुई अब जाओ घर माको लगता होगाड़ माको लगता होगाड़ चीची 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 चिडिया बोली अब मत खेलो आँख में चोली साम हुई अब जाओ घर साम हुई अब जाओ घर माको लगता होगाड़ भन्यवाद